नमस्कार दोस्तों, CSD today YouTube channel आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हुंडई कार प्राइस लिस्ट, जिसमें कि आपको दिखाने वाला हूं i20 के सभी मॉडल जो कि CSD Canteen के अंतर्गत लिस्टेड हैं, उनका फुल डिटेल्स। तो देखिए इस वीडियो को, वीडियो अच्छा लगे, जानकारी हेल्पफुल लगे तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही यदि पहली बार यहां विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के निशान को जरूर दबाएं। तो यहां पर आप लोग देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूं Hyundai new i20 1.2 litre Magna petrol variant का पहला मॉडल। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इसमें लिखा है इंडेक्स नंबर जो कि सीएसडी के लिए है। उसके बाद एक शोरूम, यानी कि यह वह प्राइस है जो कि सिविल में एक शोरूम प्राइस होता है, वह आपको यहाँ पर दिखाया गया है। और उसके नीचे आपको दिखाया गया है सीएसडी का आरटीजीएस अमाउंट जो कि आपको सीएसडी के लिए पे करना होता है। इसके बाद आपका बन जाता है एलएस ऑर्डर, उसको ले जा कर के जब आप डीलर को देते हैं और डीलर फिर आपको गाड़ी डिलीवर कराता है, तो जब वह डिलीवरी करता है उस समय आपको कई सारे चार्ज देने होते हैं, जैसे कि आपको इंश्योरेंस करवाना पड़ेगा, गाड़ी को आपको कहीं ना कहीं तो रजिस्टर्ड करवाना पड़ेगा, जहां भी जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं या यूनियन टेरिटरी है जो आपकी उसके रहने वाले हैं, तो वहाँ पर आपको रजिस्टर जो कराएंगे वो चार्ज, और जो आपका रोड टैक्स होगा वो आपको पे करना पड़ेगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप एक्सटेंडेड वारंटी वगैरह लेते हैं जो कि ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं कि आप ले ही लें। वो तो जिस समय आप गाड़ी डिलीवर कराते हैं आप थोड़ा सा वहाँ पर बारगेनिंग करेंगे तो आप इसको ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं, कम पैसे में भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है। इसके साथ ही बेसिक किट होती है, नंबर प्लेट का चार्ज होता है, फास्ट टैग जो आपका लगता है वह, अन्य जो टैक्सेस होते हैं, और वह लोग जो कि टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन कराते हैं, यानी कि जहां पर गाड़ी वह ख़रीद रहे हैं वहां उस स्टेट में रजिस्टर्ड ना करा के किसी अन्य जो आपका स्टेट है वहां पर ले जा कर के अगर रजिस्टर्ड कराना चाहते तो वह उनको अमाउंट वहां पर पे करना होता है। अन्य कहीं पर आप देखेंगे कहीं कहीं एमसीडी चार्जेस लगता है, जैसे कि दिल्ली में। इसके अलावा कहीं पर काउसेस लगता है या अन्य इसी प्रकार के छोटे मोटे जो टैक्स लगते हैं वो सब शामिल होते हैं। साथ ही जो अदर एसेसरीज होते हैं वो भी उसमें काउंट किए जाते हैं। तो ये सब मिला करके आपका जो प्राइस बनेगा वह दोस्तों यहाँ पर दिखाया गया है टोटल, लेकिन इसमें आरटीओ नहीं लिखा गया है। आरटीओ आपके स्टेट या यूनियन टेरिटरी के अनुसार होगा। तो अब थोड़ा सा नीचे कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आरटीओ चार्ज दिल्ली का आपको सबसे पहले दिखाया गया, उसके बाद दिखाया गया है आरटीओ चार्जेस हरियाणा के। तो दो जगह का मैंने यहाँ पर दिखा दिया है, अन्य जगह पर जहाँ के भी आप रहने वाले वहाँ के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। और यहाँ पर इसको ख़रीदने की एलिजिबिलिटी के संबंध में आप देख पाएंगे। तो यहाँ पर आपको प्रॉपर लिखा हुआ है कि जो ओआर्स हैं, चाहे आर्मी से हो, एयरफोर्स से हो या नेवी से हो, सर्विंग हो या रिटायर्ड हो या उनकी जो विडो हैं, तो उनके सामने एक कॉलम बनाया गया जिसमें कि लिखा गया है यस, अगर इसका मतलब है कि वह इस गाड़ी को खरीद सकते हैं। जब ओआर्स खरीद सकते हैं तो फिर तो कोई बचा ही नहीं, अब तो सभी खरीद सकते हैं, यह तो आपको मालूम ही है। तो यह जो गाड़ी है और इसके साथ जितनी भी i20 की गाड़ियाँ CSD Canteen में लिस्टेड है, उन सभी की सभी गाड़ियों को वह सभी कैटेगरी के लिए अवेलेबल हैं। तो इसी तरह से जेसीयूज के लिए लिखा हुआ है और ऑफिसर के लिए भी। तो और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा जो डिफेंस सिविलियन हैं वह चाहे सर्विंग में हो, रिटायर्ड हो या फिर उनके फैमिली पेंशनर हो, वह भी एलिजिबल हैं इन गाड़ियों को ख़रीदने के लिए। तो इन्हीं के लिए नहीं, मतलब जितनी भी गाड़ियाँ इस समय CSD Canteen में लिस्टेड है नई कार पॉलिसी के अनुसार, उससे संबंधित यदि आपको जानना है तो आप लोग CSD today dot com website पर विजिट कर सकते हैं। साथ ही यह वीडियो आप कभी भी देख रहे हैं तो भी आप CSD today dot com website पर जा कर के वह समस्त जानकारियाँ उस समय जो भी होंगी उनको आप वहाँ पर देख पाएंगे। तो अब दोस्तों आपके सामने दिखाया जा रहा है मॉडल जो कि है new i twenty one point two L sports petrol. तो दोस्तों यहाँ पर इसका भी आप डिटेल्स देख पाएंगे। आरटीजीएस अमाउंट की बात करें तो इसका है सात लाख पाँच सौ अड़सठ रुपये और इसका जब टैक्सेस वगैरह मिलाते हैं, यानी कि आरटीओ चार्ज सिर्फ छोड़ दो, जिसमें कि आरटीजीएस अमाउंट वगैरह सब कुछ अगर मिला करके ऑन रोड कितने की पड़ेगी, यानी कि आपका सिर्फ आरटीओ चार्ज आपके यहाँ पर है जो वह आपको ऐड करना होगा। तो दोस्तों ये पड़ेगी सात लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये की। और इसका जो आरटीओ चार्ज है दिल्ली का वह आप देख पा रहे हैं सड़सठ हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये है। और यदि आप हरियाणा से हैं तो वहाँ का है बहत्तर हज़ार तीन सौ अड़तीस रुपये।
और इसी प्रकार से अदर जो स्टेट हैं उनका भी इसी के आसपास ही होगा, आप कंसीडर कर सकते हैं या फिर नज़दीक की जो भी आपका डीलर है उससे पूछताछ कर सकते हैं। अब यहाँ पर मॉडल आपको दिखाया जा रहा है i twenty one point two L sports D T. D T का मतलब है दोस्तों डुअल टोन। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका आर टी जी एस अमाउंट जो कि सी एस डी के लिए आप ट्रांसफ़र करेंगे तो वह है सात लाख चौबीस हज़ार दो सौ छः रुपये। और अगर सिविल में एक शोरूम प्राइस की बात करें तो आप देख पाएंगे सेकंड नंबर पर लिखा हुआ है जो कि है आठ लाख छब्बीस हज़ार सौ रुपये। और बात करें यदि हम ये ऑन रोड कितने की पड़ जाएगी आरटीओ चार्ज छोड़ करके, तो दोस्तों वो पड़ेगी आठ लाख एक हज़ार सात सौ छियालीस रुपये। और इसमें यदि दिल्ली और हरियाणा का आरटीओ चार्ज देखना चाहे तो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसी के आसपास ही आपके यहाँ भी होने की संभावना है। और अब हम चलते हैं अगले मॉडल की तरफ। और इन सभी जानकारियों को यदि आप देखना चाहते हैं तो आप लोग C S D today dot com पर विजिट करके देख सकते हैं। वहाँ पर आपको सबसे पहले अपडेट किया हुआ इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। वीडियो बनाने में थोड़ा सा मुझे वक्त लगता है। तो यहाँ पर आपका अगला मॉडल है new i twenty one point two L sports I V T. तो दोस्तों इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वह है नौ लाख चौदह हज़ार नौ सौ रुपये। और सी एस डी के लिए आप लोग पे करते हैं, यानी कि जो आर टी जी एस करते हैं या ऑनलाइन माध्यम से ट्रांसफ़र करते हैं, वह है सात लाख बानबे हज़ार एक सौ नब्बे रुपये। वहीं पर यदि हम जो आर टी ओ चार्ज है उसको छोड़ दें तो ऑन रोड कितने की पड़ जाएगी, तो है आठ लाख सतहत्तर हज़ार छः सौ तीस रुपये। तो ये है इसकी जानकारी। और आगे चलते हैं हम अगले मॉडल की तरफ। तो ये आता है i20 का वन पॉइंट टू एल आस्टा, जो कि वो है। और यहाँ पर इसका इंडेक्स नंबर देख पाएंगे। और एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये है नौ लाख तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। वहीं सी एस डी के लिए आप ऑनलाइन माध्यम से या आर टी जी एस करेंगे तो वह है आठ लाख एक हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये। और ऑन रोड आपको पड़ेगी आर टी ओ चार्ज छोड़ करके वह है आठ लाख उन्यासी हज़ार तीन सौ छः रुपये की, और आरटीओ चार्ज आपके यहाँ जो भी लगता है वह होगा। इसके बाद अब नंबर आता है i20 आस्टा का। तो दोस्तों ये है ओ और ये है डीजल की। तो अब आप देख पा रहे हैं डीजल की गाड़ी यहाँ पर, और इसका इंडेक्स नंबर भी आप देख पा रहे हैं पैंसठ दो सौ सोलह। उसके बाद एक्स शोरूम प्राइस जो कि सिविल में है उसका यहाँ पर दिखाया गया है नौ लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ रुपये। वहीं सीएसडी का जो आरटीजीएस अमाउंट है या ऑनलाइन माध्यम से जो आप पैसा ट्रांसफ़र करते हैं उसका यहाँ पर दिखाया गया है तो वो है आठ लाख पचपन हज़ार आठ रुपये। इसके बाद आरटीओ चार्ज छोड़ करके आपको पे करना होता है, वह कुल मिलाकर के ऑन रोड पड़ेगा नौ लाख तीस हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये। और आरटीओ चार्ज आपके यहाँ स्टेट या यूनियन टेरिटरी है उसके अनुसार लगेगा। अब चलते हैं आगे, और इसको भी सभी कैटेगरी के लोग खरीद सकते हैं। अब देख पा रहे हैं i20 आस्टा ओ, और ये है D C T one point zero L. तो दोस्तों इसका भी आप यहाँ पर देख पाएंगे, यह है पेट्रोल की। तो इसका जो इंडेक्स नंबर है वह आप देख पा रहे हैं, एक्स शोरूम प्राइस ग्यारह लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये है। इसका आरटीजीएस अमाउंट है दस लाख बत्तीस हज़ार अड़तीस रुपये। वहीं कुल मिलाकर के आपको पे करना होता है, जिसमें कि आरटीओ चार्ज शामिल नहीं है, तो ग्यारह लाख बारह हज़ार छः सौ अट्ठाईस रुपये। और आरटीओ चार्ज आपके अकॉर्डिंग यानी आपके स्टेट में जो भी कुछ होगा, इसको सिर्फ ओवार्स कैटेगरी के लोग नहीं खरीद पाएंगे, बाकी सभी लोग यानी कि जेसीओज और ऑफिसर, डिफेंस, सिविलियन ये खरीद पाएंगे। अब हम चलते हैं अगले मॉडल की तरफ, जो कि है आपके सामने पेट्रोल वेरिएंट का ही i20 का आस्टा ओ डुअल टोन। तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस आपको दिखाया गया है वह है नौ लाख बानवे हज़ार तीन सौ रुपये। वहीं सीएसडी के लिए जो आप पैसा पे करेंगे ऑनलाइन माध्यम से या आरटीजीएस के माध्यम से, तो वो है दोस्तों आठ लाख अस्सी हज़ार छः सौ चौहत्तर रुपये। वहीं सभी चीज़ें मिला करके सिर्फ आरटीओ चार्ज छोड़ करके पड़ेगा आपको नौ लाख साठ हज़ार नौ सौ चार रुपये। आरटीओ चार्ज आपके स्टेट के मुताबिक होगा और इसको भी सभी कैटेगरी के लोग खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको यह जानकारी काफ़ी अच्छी और हेल्पफुल लगी होगी। कृपया इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें। साथ ही आप इसी तरह के अन्य वीडियोस देखने के लिए CSD Today यूट्यूब चैनल पर विजिट कर सकते हैं या फिर आप लोग CSD Today dot com website पर विजिट करके जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलता हूँ एक ऐसी ही जानकारी के साथ आने वाले अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।